अध्याई के प्रारंप में हमने देखा कि कार्बन पर्माणवों में दूसरे कार्बन पर्माणवों से संयुक्त होकर लंबी श्रेंखला बनाने की शमता पाए जाती है और यही कारण है कि इनके योगिकों की संख्या बहुत अधिक होती है इसी तरह से कार्बन के छोटे अणवों में आपस में संयुक्त होकर आपस में जुड़कर बड़े अणवों का निर्माण करने की भी योगिता या गुन पाए जाता है इस क्रिया को हम बहुली करण या पॉलिमराईजेशन कहते हैं इसमें जो छोटे अनु होते हैं उन्हें हम एकलग या मोनुमर कहते हैं और जो लंबी श्रिंखला वाले जो अनुमों की लंबी श्रिंखला होती है उन्हें हम बहुलग या पॉलिमर कहते हैं जैसे कि आप दैनिक जीवान में बहुत सारे प्राकर्तिक और संसलेशित यानि की कृत्रिम पॉलिमर्स का उप्योग, बहुलकों का उप्योग करते हैं। इसी तरह से बहुत सारे जैनिक जीवान में जो हम यूज करते हैं जैसे कि उन है, रेश्रम हैं ये भी एक प्रकार की प्राकर्तिक बहुलक हैं। पॉधों से मिलते हैं, तथा दूसरी प्रकार की पॉलिमर्स संसलेशित पॉलिमर्स या कृत्रिम पॉलिमर्स होते हैं, जिनका निर्माण मनुष्य के द्वारा किया जाता है। तो दो वर्कों में इन्हें हम वर्गी करते हैं, जैसे कि प्राकर्तिक बहुलक मैंने बताया रेश्रम उन, जो की जन्तों से प्राप्त होते हैं। ये भी एक प्राकर्तिक या नैचुरल पॉलिमर्स हैं। इसी तरह से संसलेशित पॉलक है। संसलेशिद पॉलक, जो की मनुष्य के द्वारा बनाए जाते हैं और इनका भी दैनेक जीवन में बहत अधिक उप्योग होता है। जैसे कि polythene हुआ, teflon, PVC, polystyrene या polypropylene इनसे बनी वस्तों का उप्योग आज हम इतनी जादा कर रहे हैं कि इनका ये प्रदूशन के परियावरनी प्रदूशन के कारक हो गए हैं तो आएए हम कुछ संसलेशित बहुलकों या कत्रिम बहुलकों के विसे में जानते हैं सबसे पहले हम जानेंगे polythene के बारे में polythene जो कि इθylene का polymer होता है इθylene के बहुत सारे अनुच जब आपस में जुड़ जाते हैं तो हमें polymer प्राप्त होता है जिसे हम polyethylene कहते हैं अब जो polyethylene बनाय जाता है या संसलेशित किया जाता है या दो विधियों से किया जाता है और दोनों ही विधियों से प्राप्त होने वाले जो polyethylene है उनके गोण भी भिन भिन होते हैं इस तरह से हम polyethylene को दो वर्ग में या दो भागों में बाढ़ सकते हैं या दो प्रकारों म जिसे हम लो डेंसिटी पॉलिएथिलीन कहते हैं और दूसरा होता है उच्छ घनत्व पॉलिथीन या जिसे हम हाई डेंसिटी पॉलिएथिलीन कहते हैं तो पहले हम जानते हैं LDPE यानि कि कम घनत्वाले पॉलिथीन के विसे में जब एथिलीन को काफी उच्छ दाब जो की 1500 से लेकर 2000 तक होता है तो 1500 से लेकर 2000 एट्मोस्फिरिक प्रेशर में तथा तापमान 350 से 510 कैल्वीन के बीट जब इन्हें गर्म किया जाता है और यहां पर हम बता दें कि जो अभ क्रिया होती है उसकी शुरुआत करने के लिए परोक्साइड इनिशियेटर स्काउप्यो किया जाता है तो जब यह इतने उच्छ दाब में इनकी क्रिया होती है तो जो इथिलीन के अणू है आपस में जुड़कर पॉलिथिलीन का निर्मान करते हैं और यहां पर जो पॉल निर्मान कर anders पॉल्स नुलिथिलीन था यह सबसे पहले पहला बनाया पॉलिथिन है जो से 1933 में बनाया गया था और पॉलिथिन का यह जो ग्रेड है आज भी यहाँ पर उप्योग में लाए जाता है इसके लाव हम देखें कि जो low density polythylene है इसका जो recycling code होता है इसे 4 code दिया गया है हलाकि लेकिन इसका ये 1 एक बार उप्योग होने वाला polythylene है और इसी लिए इसका recycle नहीं होता है यदि हम इसके गुड़ों की बात करें तो चूंकि ये उच्च दबाओं के साथ बनाय जाते हैं और इसलिए इनकी जो सरचना होती है या काफी ज़्यादा शाखित होती है यानिकि इनकी जो श्रणिया होती है या श्रिंखलाय होती है वो बीच बीच में शाखाओं में विभ अंतर अनुबल होता है वो काफी कम होता है और इसकी वज़े से ये क्रिस्टली कृत नहीं होते या इनका घनत तो काफी कम पाया जाता है और चुकि इनका घनत तो कम होता है इसलिए लचीले होते हैं लेकिन इनकी जो तनन छमता होती है वो काफी कम होती है इसके लावा इसमे जो अधिक शाखाए होने की वज़र से ये कमजोर होते हैं लचीले सुफाओं के लचीली प्रकृति के होते हैं यदि हम इनके उपयोग देखें तो जितने भी हम देखते हैं कि कैरी बेग हुए या कि जिपलॉक वाले पॉलिथीन्स हैं उनका उपयोग हम करते हैं वो इनसे ह या फिर बॉटल्स उती जो प्रयोक चालत लाई जाती हैं कहने हम बहुत ही लोग होते हैं इसकी वज़े सिल वज़ेशाचा लसे हम जेले बाकते केया हैं जैसे insulators बनाने के लिए इनकाउप योग होता है जो cable pipes होते हैं केबल तार होते हैं उनकी covering बनाने के लिए इनकाउप योग किया जाता है इसके बाद हम देखते हैं उच्छ घनत polythylene यहने की HDPE के विसाय में तो यहाँ पर HDPE के लिए बनाने के लिए जो condition होती है वो होती है ल लेकिन यहाँ पर दबाव काफी कम होता है दबाव केवल 6 से 7 atmospheric pressure होता है लेकिन यहाँ पर एक विशेज प्रकार के उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है जिसे जिगलर नाटा उत्प्रेरक कहते हैं क्योंकि इन ही वैग्यानिक ड्वय के द्वारा इसे बनाए गया था और यह इथिलीन के polymerization के लिए बहुत अधिक उपयोगी सिद्ध हुआ जिगलर नाटा उत्प्रेरक के यह दि हम बात करें तो यह दो पदार्थों का मिश्रण होता है एक होता है प्राई थाइल अलूमिनियम और दूसरा होता है टिटेनियम टेटरा क्लोराइड इनके से यहाँ पर तो जिगलर नाटा उत्प्रेरक की उपस्थती में करीब 330 से 343 कलिवन तापमान और 6 से 7 अट्मोस्फेरिक प्रेशर पर जब इथिलीन का बहुली करण कियते हैं तो हमें high density polyethylene प्राप्त होते हैं उच्छ घनत वाले polyethylene प्राप्त होते हैं और जब हम इनकी गुणों की बात करें तो इनकी जो संडचना होती है वह रैखी होती है यानि कि इतमें शाखाओं की कमी होती है और शाखाओं की कमी होने की वज़े से इनके अनुओं के बीच अंतर अनुक आकर्शन बल ज्यादा होता है यह पास पास होते हैं और इसकी वज़े से इनका घ मीटर होता है तो काफी घनत होते हैं इसलिए काफी हाड कठोर प्रकृति के होते हैं और इनका गलनांक भी काफी अधिक होता है करीब 131.8 degree centigrade के लगभग पाया जाता है यह भी रासाइनी कृप से अक्री होते हैं और विद्दुत के भी यह खुचालक होते हैं और इसलिए जो इलेक्रिक समान होते हैं उनको बनाने के लिए उनकी कवरिंग के लिए इनका उप्योग किया जाता है इसके अलावा जितने भी आपके घरों में डस्बीन बनाने के लिए बड़े-बड़े बास्केट बनाने के लिए इनका उप्योग हम करते हैं इसके अलावा बहुत सारे खिलोने और तथा दूद की जो सुराहियां होते हैं या फिर इंधन रखने के लिए जो जेरिकेंस होते हैं वो सब इसके द्वारा बनाया जाते हैं बहुलक की कड़ी में अगला बहुलक है टैफलॉन या जिसे हम कहते हैं टेट्रा फ्लोरो इथीलीन टैफलॉन आपने नान स्टिक बर्तनों का उपयोग भी किया होगा आपने देखा भी होगा कि जो नान स्टिक बर्तन होते हैं जब हम उसमें खाना बनाते हैं तो कम तेल में बना सकते हैं और यह जो खाना है उसमें चिपकता भी नहीं है कारान होता है कि यह जो बरतन होते हैं उसमें काले रंग की कुछ पेस्ट लगा होता है यह कवर लगा होता है यह जो काले रंग का पॉलिश होती है वही टेफलॉन की पॉलिश होती है और सबसे जो टेफलॉन का गुण यह है कि यह 330 degree centigrade तक भी यह melt नहीं होता है और यही वज़ा है कि टेफलान का उपयोग बरतन के उपर कोटिंग करने के लिए किया जाता है इसे बनाने के लिए जो हम एकलग यूज़ करते हैं वह होता है टेट्राफ्लोरो इथिलीन और इसकी वज़ा से जब बहुलक बनता है टेफलान उसे हम कहते हैं पॉली टेट्राफ्लोरो इथिलीन यहाँ पर टेट्राफ्लोरो इथिलीन यह जब हम इथिलीन अणू के चारो हाइडरोजन परमानू को चार फ्लोरीन परमानू के द्वारा प्रतिस्थापित कर देते हैं तो हमें प्राप्त होता है टेट्रोफ्लोरो इथीलिन और इसके बहुत सारे अन्मों को क्योंकि हम जब मोनोमर्स लेते हैं उनकी संख्या बहुत अधिक लेते हैं और इसलिए इसके सामने हम हमेशा स्मॉल एन लिखते हैं जो उसकी संख्या को दर्शाता है उसके बाद जब इनकी क्रिया उत्प्रेरक की उपस्तती में उच्चताप पर कराई जाती है जब इनका पॉलिमराइजिशन होता है बहुली करण होता है तो उसकी फल्सवरूप हमें पॉली टेट्रा फ्लोरो इथीलीन प प्रती भी ये काफी रोधी किस्म के होते हैं यानि कि सामाने तोर पर जो उच्च अमल होते हैं जैसे इनका असर नहीं होता है इनके साथ ये क्रिया नहीं करते हैं और इसलिए ऐसे जो उच्च वसी अमल होते हैं जो सांद्र अमल होते हैं उनके प्रवा के लिए जो बनाई जाती है या उनके कंटेनर्स बनाए जाते हैं वो टेफलॉन के ही बनाए जाते हैं आजकर बहुत सारे जो गैसकेट बनाए जाते हैं उनको बनाने के लिए भी टेफलॉन का उप्योग किया जाता है यहां पर हम एक बात और बताना चाहेंगे कि जो नान स्टिक बरतन ह होते हैं जैसे कि मैंने बताए टैफलोन का गलनांग काफी उच्छ है यह 330 degree centigrade टापमान तक भी पिघलता नहीं है लेकिन यती टापमान खाना बनाते समय बरतन का तापमान इससे अधिक चला जाए तो फिर यह पिघल जाता है और इसके विगटन से विविन प्रकार के खानेका एक पदार्थ बनते हैं जो कि हमारे लिए काफी नुकसान दे हो सकते हैं इसलिए जब भी हम नॉन्स्टिक बरतन में खाना बनाएं तो हमें धीमी आच में बनाना चाहिए। जिससे की तापमान जो बरतन का तापमान है वो 330 से उपर न जाने पाए और इसलिए जो टैफ्लान पिगलेगा ने विगटित नहीं होगा और हमारा खाना सुरक्षित रहेगा जो इसलिए जब भी हम non-stick बरतन में खाना बनाएं तो हमें तापमान को जो slow में रख कर बनाना च जानेंगे उसे हम कहते हैं polyvinyl chloride या जिस सेम शॉट में कहते हैं PVC आपने देखा होगा जो भी आप रेन को टूप्यों करते हैं या टेबल को ढखने के लिए बड़े-बड़े cover यूज करते हैं या फिर आपने देखा होगा कि जो आपके खिलोने होते हैं या जो गाड़ियों के साइकलों के मटगाड बने होते हैं ये सबी PVC के ही बने होते हैं और सबसे ज़्यादा उप्योग जितनी भी जो केवल या विद्दुत की जो पाइपें होती हैं या फिर जो irrigation के लिए जो मोटी पाइपें उप्योग में लाइ जाती हैं वो सबी PVC पाली विनाइल क्लोराइड से ही निरमित होती हैं तो इसलिए ये जो बहुलक है हमारे लिए काफी जादा उप्योगी हैं और इसको बनाने के लिए हम विनाइल क्लोराइड का उप्योग करते हैं विनाइल क्लोराइड में जब हम इथिलीन के अणू में से एक हाइडरोजन को एक क्लोरीन परमाणू के द्वारा प्रतिस्थापित कर देते हैं, तो यह जो सरचना हमें प्राप्त होती है, उससे हम कहते हैं वाइनल क्लोराइड, यहाँ पर हम देखेंगे कि जो यहाँ पर क्रियात्मक समू यानि के क्लोराइड है और वह एक बंद के अंतर से द्वी बंद और क्लोराइड समू के बीच एक बंद का अंतर होता है, यहां पर इस प्रकार की जो सरचना तयार होती है उसे हम vinyl कहते हैं तो इस प्रकार vinyl chloride यहां पर monomer के रूप में उप्योग किया जाता है और जब इसका बहुली करण हम उत्प्रेरक की उपस्तति में करते हैं तो यह हमें जो बहुलक प्राप्थ होता है उसे हम कहते हैं polyvinyl प्रती भी यह रोधी होते हैं इसलिए इनका उप्योग बहुत सारे रसाइनों या को रखने के लिए जो विद्धुत उपकुरण हैं उनको बनाने के लिए इनका उप्योग किया जाता है हमने देखा कि ये सभी बहुलत क्योंकि डूरेबल होते हैं मजबूत होते हैं इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना आसान होता है और साथी साथ ये विद्धुत उश्मा के रसाइनों के प्रतिक उचालक होते हैं इसलिए इनसे बनी वैस्तों का उप्योग हम ब लेकिन इनके बहुत अधिक उप्योग से हम जानते हैं कि पर्यावरण बुरी तरह से प्रभावित हो रहा है क्योंकि ये पदार्थ जल्दी विगटित नहीं होते हैं और इसलिए ये पर्यावरण प्रदूशन का कारण बनते हैं हम सबी जानते हैं कि जो पहले के समय में जब जनसंख्या कम हुआ करती थी हम प्राया पेड़ों या जन्तों से प्राप्त होने वाले जो प्राकरतिक पदार्थ हैं उनका उप्योग करते थे हम कागज की थैलियों का उप्योग करते थे, जो कौटन जूट के बने पदार्थों का उप्योग करते थे और इन पदार्थों का चूकि आसानी से विगटन हो जाता था, इसलिए हमारे पर्यावरण को नुकसान नहीं होता था लेकिन एक समस्या थी क्योंकि ये सभी पदात प्राकरतिक पेड़ पौधों से तयार होते थे इसलिए इन्हें बनाने के लिए हमें पेड़ कातने पड़ते थे और धीरे-धीरे पेड़ों की संख्या कम होने लगी जिसकी वज़से पर्यावरणी प्रद्यूशन की समस्या कार्बन डायोकसाइट की अधिक्ता होने की समस्या आने लगी इसकी वज़से हमें पाली थीन जैसे पदार्थों या बहलोकों का सहारा लीन पड़ा जैसे कि हमने जाना कि इनके गुन बहुत अच्छे होते हैं, ये काफी हलके होते हैं, सस्ते होते हैं, मजबूत होते हैं, लंबे समय तक टिकाव होते हैं, और रसायनों के प्रती रोधी होते हैं इस वज़े से इनका उप्योग दिनों दिन बढ़ता चला गया और अब हम जानते हैं कि ये आज हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही घातक हो रहे हैं हम जानते हैं कि पर्यावरण में क्योंकि इनका विगटन नहीं होता है इसलिए ये बहुत अधिक मात्रा में प्रदूशन के कारक होते हैं हमारे जो जनतू हैं इने खाकर इनकी मृत्यू हो जाती है यदि इने जलाकर नस्ट किया जाए तो ये कारवन मोनो अक्साइड कारवन डाई अक्साइड जैसी गैसे उत्पन करते हैं जो की हमारे जल वायू तथा धर्ती सभी के लिए नुकसान दे होते हैं तो समस्या का समधान तभी हो सकता है जब हम इनका उप्योग कम से कम करें और इसके लिए हमें 4R का सहारा लेना होगा सबसे पहले तो हमें refuse यानि कि इनके उपयोग को मना करना होगा इसके लिए हम थैले की जगह पर पॉलिथीन की थैलियों की जगह पर हमें जूट या कपड़ी की बनी हुई थैलियों का उपयोग करना होगा हमें जब भी घर से बाहर निकलना हो हमारे बैग में एक कपड़े का थैला होना चाहिए जिससे हम इसके उनके उप्योग को कम कर सकते हैं इसके अलाबा हम इनके उप्योग को reduce भी कर सकते हैं और कम से कम इनका उप्योग जहाँ पर अती आवश्यक है वहाँ पर उप्योग तो करना ही है लेकिन उसका उप्योग हम कम से कम करें इसके अलावा हम इनका reuse कर सकते हैं जैसे बहुत सारे containers होते हैं जो जल्दी से nest नहीं होते हैं तो उन container तेल के हैं, दूद के container जब ये खाली हो जाते हैं तो उनका उपयोग हम पौधे लगाने के लिए कर सकते हैं। जैसे जो bottles होती हैं उनका उप्योग हम क्यारियां बनाने के लिए कर सकते हैं इस तरह से दूसरी चीजे बना कर हम इनका उप्योग reuse करके हम इनके production को कम कर सकते हैं इसके अलाबवा चोथी चीज होती है recycle जो भी polythene recycle हो सकते हैं उनका recycle करके हम दूसरे उप्योगी पदार्थ ताकि नए पदार्थ नए इनका बनान ना पड़े और परियावरण का प्रदूशन कम हो तो इस तरह से हमारा करतव्य है कि यदि ये बाहुलक हमारे लिए उप्योगी है तो हमें इनका उप्योग इस तरह से करना है कि परियावरण का प्रदूशन ना होने पाए